पाठ आठ। विदेशी भाषा की गुलामी। मैंने सर राधा कृष्ण से पहले ही कह दिया था कि मुझे क्यों बुलाते हो। मैं यहाँ पहुंचकर क्या कहूँगा? जब बड़े बड़े विद्वान मेरे सामने आ जाते हैं तो मैं हार मान जाता हूँ। मैं जब से हिंदुस्तान आया हूँ, मेरा सारा समय कांग्रेस में और गरीबों, किसानों और मजदूरों वगैरह में बीता है। मैंने उन्हीं का काम किया है। उनके बीच मेरी जबान अपने आप खुल जाती है। मगर विद्वानों के सामने कुछ कहते हुए मुझे बड़ी झिझक मालूम होती है। सर राधा कृष्ण ने मुझे लिखा कि मैं अपना लिखा हुआ भाषण उन्हें भेज दूँ, पर मेरे पास इतना समय कहाँ था। मैंने उन्हें जवाब दिया कि वक्त पर मुझे जैसे प्रेरणा मिल जाएगी उसी के अनुसार मैं कुछ कह दूँगा। मुझे प्रेरणा मिल गई है, मैं जो कुछ कहूँगा मुमकिन है आपको अच्छा न लगे, उसके लिए आप मुझे माफ कीजिएगा। यहाँ आकर जो कुछ मैंने देखा और देखकर मेरे मन में जो चीज पैदा हुई वह शायद आपको चुभेगी। मेरा ख्याल था कि कम से कम यहाँ तो सारी कार्यवाही अंग्रेजी में नहीं बल्कि राष्ट्रभाषा में ही होगी। मैं यहाँ बैठा यही इंतजार कर रहा था कि कोई न कोई तो आखिर हिंदी या उर्दू में कुछ कहेगा। हिंदी उर्दू न सही, कम से कम मराठी या संस्कृत में ही कुछ कहता, लेकिन मेरी सब आशाएँ निष्फल हुई। अंग्रेजों को हम गालियाँ देते हैं कि उन्होंने हिंदुस्तान को गुलाम बना रखा है, लेकिन अंग्रेजी के तो हम खुद ही गुलाम बन गए हैं। अंग्रेजों ने हिंदुस्तान को काफी पामाल किया है, इसके लिए मैंने उनकी कड़ी से कड़ी टीका भी की है, परंतु अंग्रेजी की अपनी इस गुलामी के लिए मैं उन्हें जिम्मेदार नहीं समझता। खुद अंग्रेजी सीखने और अपने बच्चों को अंग्रेजी सिखाने के लिए हम कितनी कितनी मेहनत करते हैं। आज कोई हमें यह कहता है कि हम अंग्रेजों की सी अंग्रेजी बोल लेते हैं तो हम मारे खुशी के फूले नहीं समाते। इससे बढ़कर दयनीय गुलामी और क्या हो सकती है। इसकी वजह से हमारे बच्चों पर कितना जुल्म होता है। अंग्रेजी के प्रति हमारे इस मोह के कारण देश की कितनी शक्ति और कितना श्रम बर्बाद होता है। इसका पूरा हिसाब तो हमें तभी मिल सकता है जब गणित का कोई विद्वान इसमें दिलचस्पी ले। कोई दूसरी जगह होती तो शायद यह सब बर्दाश्त कर लिया जाता, मगर यह तो हिंदू विश्वविद्यालय है। जो बातें इसकी तारीफ में की गई हैं कि यहाँ के अध्यापक और विद्यार्थी इस देश की प्राचीन संस्कृति और सभ्यता के जीते जागते नमूने होंगे।
मालवीय जी ने तो मुँह मांगी तनख्वाहें देकर अच्छे अध्यापक यहाँ आप लोगों के लिए जुटा रखे हैं। अब उनका दोष तो कोई कैसे निकाल सकता है? दोष जमाने का है। आज हवा ही कुछ ऐसी बन गई है कि हमारे लिए उसके असर से बच निकलना मुश्किल हो गया है। लेकिन अब वह जमाना भी नहीं रहा जब विद्यार्थियों को जो कुछ मिलता था उसी में संतुष्ट रह लिया करते थे। अब तो वे बड़े बड़े तूफ़ान भी खड़े कर लिया करते हैं। छोटी छोटी बातों के लिए भूख हड़ताल तक कर लिया करते हैं। अगर उन्हें ईश्वर की बुद्धि दे तो वे कह सकते हैं, हमें अपनी मातृभाषा में पढ़ाओ। मुझे यह जानकर खुशी हुई कि यहाँ आंध्र के 250 विद्यार्थी हैं। क्यों न वे सर राधा कृष्ण के पास जाएँ और उनसे कहें कि यहाँ हमारे लिए एक आंध्र विभाग खोल दीजिए और तेलुगु में हमारी सारी पढ़ाई का प्रबंध कर दीजिए। और अगर वे मेरी अक्ल से काम ले, तब तो उन्हें कहना चाहिए कि हम हिंदुस्तानी हैं। चुनांचे हमें ऐसी जबान में पढ़ाइए जो सारे हिंदुस्तान में समझी जा सके और ऐसी जबान तो हिंदुस्तानी ही हो सकती है। जापान आज अमेरिका और इंग्लैंड से लोहा ले रहा है। लोग इसके लिए तारीफ़ करते हैं, मैं नहीं करता, फिर भी जापान की कुछ बातें हमारे लिए अनुकरणीय हैं। जापान के लड़कों और लड़कियों ने यूरोप वालों से जो कुछ भी पाया है, उसे अपनी मातृभाषा जापानी के ज़रिए ही पाया है, अंग्रेज़ी के ज़रिए नहीं। जापानी लिपि बहुत कठिन है, फिर भी जापानियों ने रोमन लिपि को कभी नहीं अपनाया। उनकी सारी तालीम जापानी लिपि और जापानी जबान के ज़रिए ही होती है। जो चुने हुए जापानी पश्चिमी देशों में खास किस्म की तालीम के लिए भेजे जाते हैं। रिपीट। जो चुने हुए जापानी पश्चिमी देशों में खास किस्म की तालीम के लिए भेजे जाते हैं, वे भी जब तक आवश्यक ज्ञान पाकर लौटते हैं तो अपना सारा ज्ञान अपने देशवासियों को जापानी भाषा के ज़रिए ही देते हैं। अगर वे ऐसा न करते और देश में आकर दूसरे देशों जैसे स्कूल और कॉलेज अपने यहाँ भी बना लेते और अपनी भाषा को तिलांजलि देकर अंग्रेज़ी में सब कुछ पढ़ाने लगते तो उससे बढ़कर बेवकूफ़ी और क्या होती? इस तरीके से जापान वाले नई भाषा तो सीखते, लेकिन नया ज्ञान न सीख पाते। हिंदुस्तान में आज हमारी महत्वाकांक्षा ही यह रहती है कि हमें किसी तरह कोई सरकारी नौकरी मिल जाए या हम वकील, बैरिस्टर, जज वगैरह बन जाएँ। अंग्रेज़ी सीखने में हम बरसों बिता देते हैं तो भी सर राधा कृष्ण या मालवीय जी महाराज के समान अंग्रेज़ी जानने वाले हमने कितने पैदा किए हैं। आखिर वह पराई भाषा ही है ना? इतनी कोशिश करने पर भी उसे अच्छी तरह सीख नहीं पाते। मेरे पास सैकड़ों खत आते रहते हैं, जिनमें कई एमए पास लोगों के भी होते हैं। परंतु चूँकि वे अपनी जबान में नहीं लिखते, इसलिए अंग्रेज़ी में अपने ख्याल अच्छी तरह ज़ाहिर नहीं कर पाते।
चुनाचे यहाँ बैठे बैठे मैंने जो कुछ भी देखा, उसे देखकर मैं तो हैरान ही रह गया। जो कार्यवाही यहाँ हुई, जो कुछ कहा गया या पढ़ा गया, उसे आम जनता तो कुछ समझ ही नहीं सकी। फिर भी हमारी जनता में इतनी उदारता और धीरज है, और धीरज है कि वह चुपचाप सभा में बैठी रहती है और खाक समझ में न आने पर भी यह सोचकर संतोष कर लेती है कि आखिर ये हमारे नेता ही है ना, कुछ अच्छी अच्छी बात कह।